Good morning all of you, आज मैं आपको फ्लास फिंद का लाजन फर्स्ट, फैमली एंड रिलेशन के बारे में बताऊँगी पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, फैमली किसे कहते हैं, फैमली का हंदी मिनिंग होता है परिवार एक परिवार आपको भी पताया है कैसा होता है, उसमें कैसे कैसे लोग होते हैं, कितने जने होते हैं ठीक है, और उसके बाद है and relation, रिलेशन का मतलब आपस में संबन्द, मतलब एक फैमली में जो जो लोग रहते हैं, उनको कोई ना कोई आपस में संबन्द जरूर होता है इसका पहला कोशन देखते हैं, कोशन अपर फार्स, what is our family, जैसे माने अभी बताया था, family किसी कहते है, इस family is a group of people who are related to what another, family वो कहलाती है, जो एक जो इंसान एक घर में है रहा है, और उनका आपस में एक दूसरे से कोई ना कोई संबंद हो, वो ही हमारी क्ला कहलाती है, family कहला है, फिर question second है, how have family pattern changed with time, जैसे कि आपको पता ही है, आजकल क्या हो रहा है, जैसे family pattern change होता जा रहा है, जैसे family pattern change होता जा रहा है, कि पहले के रहता था, पहले के टाइम में, कि हमेशे joint family रहती, मतलब सयुक्त परिवार रहता था, जिसमें दादा, दादी, चाचा ताओ, सब एक साथ रहते हैं, लेकिन अब कुछ ऐसे चीज़ें हो चुकी है, जिससे family pattern बिल्कुल change हो चुका है, अब किवल एक ही परिवार रहता है, एक family में जिसमें पापा और बंचे, तो ये किस वज़े से रहा है, कुछ इस वज़े से भी रहा है, कि लोग भार अपना काम देख जाते हैं, ठीक है, तो इस दिससे family pattern जो है, वो change होता जा रहा है, अब देखें, इसमें यह लिखा है, family pattern have changed due to demand of a nuclear family, अब nuclear family जो एकल करिवार है, उसकी demand बढ़ती जा रही है, क्यों बढ़ती जा रही है, क्योंकि लोग करते हैं कि अपनी family को छोड़ने के बाद भी है, कि ह मुझे वहाँ जादा पैसा मिल रहा है, तो मैं यहाँ पर अपने टाइम में इस क्यों करूँ, यही सोचते है हर कोई, अगर मुझे गाणों से जादा शेहर में पैसे मिल रहे हैं, और वही काम है, तो मैं शेहर में जा रहा हूँ, जगें जाना पसंद करूंगा, ठीक है, तो इसी बज़र से फैमिल पैटर की आती जा रहा है, चेंज होता जाएं, नेक्स्ट कॉर्शन है, हाव डज आर्ट ट्रांसफरेबल जोग अफेक्ट अफेक्ट था साइज एक चीज़ बताइए, कि एक ट्रांसफरेबल जोग होती है, हमारी टांसफर एक जगे से दूसरी साइब किया जाता है, उससे भी हमारा फैमिली क्या होती जा रही है, फैमिली सुटती जा रही है, लोग एक जगे रहते हैं, उनका ट्रांसफर हो जाता है दूसरी जगे तो वो दूसरी जगे चले जाते हैं, तो ये भी फैमिली पैटर को चेंज कर रही है हमारी, जो हमारी जॉइंट फैमिली उस सब्सक्राइब को चेज हो रहा है, ठीक है, कैसे चेज़ हो रहा है, पीपल एंगेस इन ट्रांस्वरेबल जोग यूसरी है, तो शिप्ट कर जाते हैं, एक प्लेस से दूसरे प्लेस में शिप्ट हो जाते हैं, एक जगे से दूसरी जगे चली जाते हैं, और उनकी सब्सक्राइब चली जाते हैं, मतलब अब किसी फैमिली मेंबर कमाने वाला है, उसका ट्रांस्वर हुआ है, पैसे वो ही आर्ट कर दा था, पैसे वो ही कमा रहा था, अब उसका ट्रांस्वर कर दिया गया है, एक जगे से दूसरी जगे पर इस्थान आपरण कर दिया गया है, तो लोग की उसके फैमिली भी तो उसी के साथ चाहेगी, उसके बच्चे उसकी बाई उसी के साथ चाहेगी, तो पूरी की पूरी फैमली ने उसके साथ चली जाती है। जो रही है मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान को और इस वज भी फैमलि पैटरें पैटरन सुकुर रहा होए हुमारा जो रहा है। next question है आपका, what cause, displacement, what cause of displacement, displacement का क्या cause है, क्या cause क्या है, displacement is living a place under some compulsion, it can be due to the construction of dams, bridge, flyovers, etc, इसमें क्या है, अब displacement पे भी यह है, कि लोग बाद एक जगे से दूसरी जगे जा रहे है, इसमें रीजन अलग है, इसमें रीजन है, कहीं हमारे यह होता है, कहीं प्रीज बन रहा है, तो वहां के लोगों को हटाने के लिए कह देते हैं, उसको दूसरी जगे पर shift कर दिया जाता है, उन्हें ये, वाज ये जाता है, परhan सा ये जन रहएं हो रहा है, और फूसरी जगे सी भी चान स कव टे जाती है, लोग ये सा ऑपनी सा-घे, अपनी शुज्ड से संपनी there GREEN फिल लाएं, कर जाता है, वैंदने संपनी पाले कानों को छोड छोड पर चले जाते हैं, «मीठ मैच्वा आपका How have women grown over the year? अब कुछ पहले ओर्दों को क्या होता था? इतना importance नहीं मिलता था इसमें कुछ है How have women grows over the year? इन कुछ वर्षों में women's कितनी grow कर गई है? पहले क्या होता? इतना opportunity नहीं मिलता था आगे बढ़ने नहीं जाता था यह लड़किया केवल घड़के काम लिए और भार के काम जो कमाने जाएगा वह केवल लड़के ही है लेकिन अब के ताइम में लड़कों से जादा opportunity मिली हुए है लड़कों को लड़कों से जादा यह बहा जाता है कि हाँ पही तुम बहार कमाओ और उनको opportunity भी मिलती हो उनके अंतर लगल पी होदी कि हाँ में कुछ करना है लड़के लड़कें को ब्रावर समझा जाता है यह ने कि लड़की काम मिल्ड़के चैंज है नहीं नहीं पहले कि पहले कि वह भाग के बहुत कुला जाता अल कि लड़कों से हटकर दोके हैं तुड़ेगाओ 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 लड़कों से ज्यादा क्वालिवाइड है और अपने उपर आत्म निर्भाय है कि मतलब मैं खुद ही कुछ कर सकती हूं उजे किसी और के साइटे की ज़रत है नहीं है मैं नहीं नहीं सोचते हैं कि लड़किया घर काम करने लगे चाहिए लड़की की शादी कर दो पड़ना आ आजकल की लड़किया ऐसे नहीं है आजकल की लड़किया तो बलकी उस रखते हैं मेरी चाहदी लें तो का कि मैं कुछ अच्छा कर सको अपनी जिस्तिकी में आगे भड़ सको ठीक है तो यह हाईली हो गई और सेल्फ रिलाइंट हो गई है लड़किया फिर नेक्स्ट कॉर् आज में ही कौन-Kौन सी ऐसे यह जो हमगोरा आजएदर सूदर असे कई वाली जो आज़ते हैं ऐसे दिश्रास वह फाली हमारी से सीथते आगे बढ़ है यां भी पता है ठीक है तो इसमें हमें कुछ रहे कुछ वैल्यू टोट की जाते है वह कुछ कुछ सी वैल्यू है are some values some values some values taught by our family are some values taught की जाती है फैमिली में वह कुछ कुछ सी है first है offen and paying respect to elders मतलब हमें अपनी elders जो हमसे बड़े हैं उनकी respect करनी चाहिए लेकिन उससे प्यार से बाहते है। यह जब बच्चा सच बोलेगा तो यह होगा कि बुस्ता कुछ गलतिया होती है वो जूट बुल जाता है लेकिन अगर बच्चा सच बोलेगा तो उसमें होता है कि आगे जागे लोगे प्रोब्लम से एंजी करने पड़ी एक जूट के पीचों से बहुत बोलने पड़ जाते हैं इसलिए कभी जूट सच कैसा ही हो गलत हो एक पर अपनी फैमली को बता दो एक दो बार पुस्ता करेग ठीक है बुस्ता करेगा माना लेकिन थोड़े गेर बाद आपको समझा के शान्त भी हो जाएगा आपको समझाएगा गलत बात नहीं बताएगा इसलिए अभी पैमली से जूटा नहीं बोलना चाहिए नेक्स है आपका नोट तो को अलए एनिवान कि मतलब किसी के साथ आप आपको हुख जैसा एक रहते है चीन ख स्टेका पर ना यह Γιαादा है जैसे पता हो किसी सहनु बटक्रिषी से बात करते हैं मैं ऐसे से सबक्सी करना चाहिए है किon थो घूटतील थिंठ लिब करते हैं हम सोचते है आपको देगे किसी चीज के उपर एक हो नी होनी चाहिए आपकी कि हाँ मुझे चाहिए ही चाहिए नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए नेक्स टाम नोट टू डैमेज आवार बुक्स एंड अदर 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 बिलोंग बिलोंग इंज हमें चीजोंगा डैमेज नहीं करना चाहिए नुक्सान भी पहुचाना चाहिए यहां कि और बुक्स के बारे के बताया हुआ है अब बुक्स तो जिम्हां टविक्स नहीं कर ऊगे जब तक आप डैमिज करने यही है वहाँतो हूं सब्सक्राइबक्स करना ही चाहिए उससे बेसिकिक से कामना अन्सरा तो हुआ है उससे ख़ॉड बैसे करना है करना ही नहीं है किसी चीच को डैमेज करेंगे कि आप इलिवर्ट को टूट जाएगी तूट जाएगी आप नेक्स टाम उसे यूज भी नहीं कर सकते अगर आपको यूज फिर नहीं घरीड भी पड़ेगी इससे चीच कुछी डैमेज मत करो सभाल में रग दो अगर यूज आ आपका यह पिरिश हो गया है अब आपका वर्क यह है कि आपको याद करना है इसेन पहले आपको बुक वर्क वर्ड यह वह लेकिन आपको याद करना है हैं यहरा है यहां करना ही है यह नहीं कि आप लेकर बेढ़े रहेंगे पेरंगी में वोला शुटियों का ग Bluetooth कर लेंगे पता है आप्ष ost से लगे गरें कर लों कि अ चाल को आप खुद सबस्कर को हैं ने हैं और जो चीए समना आप पूर सकते हैं मैज़िस फोन ठाहिक रहुग है, तैंक यू ओक थैंक यू